चलिए नाउ हमारा अपकमिंग, आ, कुछ दिनों बाद ट्वेंटी थर्ड को एग्जाम है रेगुलर वालों का। आज एसएल वाले एग्जाम देके आएंगे, उनका ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी सिक्स जो भी पड़ता है, नेक्स्ट संडे है। तो उन सभी के अकॉर्डिंग मैं एक स्ट्रेटेजी प्लान बना रहा हूं। जिनका छह से सात दिन है वो उसके अकॉर्डिंग करेंगे, और जो तीन दिन, मैं तीन दिन के अकॉर्डिंग ही लेके चलूंगा, दो से तीन दिन। और पहले कौन सा चैप्टर पिक करना चाहिए। सबसे पहले आप जो चैप्टर पिक करें वो बजट करें, और बजट में भी क्या करें आप, फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल बजट के ऊपर फोकस करें एंड एक प्रोडक्शन बजट। इसके अंदर ना एक कैश बजट भी है, उसको आप इग्नोर कर सकते हैं। इग्नोर का मतलब छोड़ नहीं देना, इग्नोर का मतलब उसको आप लेस इंपॉर्टेंस दे सकते हैं कैश बजट पे, ठीक है। दूसरा चैप्टर आप जो उठाएं वो उठाएं आप एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग। इसमें ज्यादा सवाल नहीं है, चार से पांच सवाल मैंने वीडियो में कराए, टेन ईयर के जितने सवाल थे वो भी मैंने सारे करा दिए, तो इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं होगा। जो सिमिलर सिमिलर क्वेश्चन थे वो नहीं कराए, तो इसके बाद आपको एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग करना है। मैं सीक्वेंस बता रहा हूं कि एक दूसरे से थोड़ा बहुत कनेक्टेड रहेगा और आपको करने में ठीक रहेगा। नंबर थ्री पे आपको उठाना है भाई, अब लास्ट हमारे पास ज्यादा चैप्टर है नहीं, नंबर थ्री पे आपको उठाना पड़ेगा सर पीवीआर। ये पीवीआर प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो बहुत बच्चों को मुश्किल भी लगता है, डिफिकल्ट भी लगता है, तो उसके अकॉर्डिंग है। बाकी मैंने काफी वीडियो बना रखे हैं, टेन ईयर के जितने सवाल थे सारे के सारे क्वेश्चंस कर दिए। आप टेन ईयर में से जल्दी जल्दी देखिए और उससे आप निपटा सकते हैं, सारे सवाल हो गए। टेन ईयर में से क्या टॉपिक्स है पीवीआर के अंदर, एक तो नॉर्मल क्वेश्चन होता है, ठीक है, और एक इसके अंदर आ जाता है ब्रेक इवन चार्ट वाला पॉइंट, तो वो भी मैंने करवा दिया, दो क्वेश्चन ब्रेक इवन चार्ट का, समझ में आ जाएगा कि इसमें क्या है, थ्योरेटिकल भी पूछा जाता है। बहुत बच्चे मैनेजमेंट के बोल रहे हैं सर थ्योरी क्या करेंगे, थ्योरी कैसे करना है ये भी बताइए, उसके ऊपर भी डिस्कस कर लेंगे। ये तीन चैप्टर हो गए। अब बचता है हमारा, इसके खत्म होने के बाद आपको डिसीजन मेकिंग करना है, डिसीजन मेकिंग। इसके बाद फाइनली स्टैंडर्ड और लास्ट में रेलेवेंट कॉस्टिंग। रेलेवेंट कॉस्टिंग तो वन आवर का चैप्टर है जिसमें मैंने एक से डेढ़ घंटे में खत्म ही कर दिया चैप्टर, तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, थ्योरी आ जाता है। स्टैंडर्ड के अंदर भी आपका जो मेजरली होता है एक मटेरियल वेरिएंस आता है हर बार, और एक आता है लेबर वेरिएंस, क्योंकि स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस में ना चॉइस मिलता है, चॉइस आप ध्यान दीजिएगा कि हमारा ये मैक्सिमम तीसरा क्वेश्चन होता है, तो एक में दे देगा आपको मटेरियल का और एक के अंदर आपको दे देगा किसका सर, सिर्फ और सिर्फ एक मटेरियल और लेबर का दे देगा, और एक में ओवरहेड वाला पॉइंट दे सकता है। तो ये दोनों पार्ट तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना आपने करके जाना है, ठीक है ना।
तो रेलेवेंट कॉस्टिंग, तो ये सारा का सारा हमारा स्टडी रहेगा कि ज्यादा चैप्टर है नहीं, इतने से ही चैप्टर हैं, बच्चे अननेसेसरी के थोड़े से घबरा रहे हैं कि सर कैसे करें। टेन ईयर के भी सवाल मैंने कर दिए हैं इसमें हालाँकि, तो उसके अकॉर्डिंगली हमारा सारा रहने वाला है। सर कितने दिन में, देखिए आपके पास टाइम बना हुआ है, कैसे कैसे खत्म करेंगे। मेरे हिसाब से ना ये दो चैप्टर तो वन डे में खत्म हो जाना चाहिए, कोई बड़ी बात नहीं है। और पीवीआर और डिसीजन मेकिंग आपका एक दिन में खत्म करें और एक दिन स्टैंडर्ड में ले लें। इस तरीके से आप एलोकेट कर सकते हैं समय को और आपका हो सकता है बहुत ईजिली। sol वाले बच्चों के लिए जो अभी संडे पेपर आएगा, बीच में एक और प्लान मैं लेके आऊँगा कि कैसे कैसे क्या क्या टॉपिक्स पे फोकस करें, रेगुलर वाले के पेपर को देखते हुए उसी के अकॉर्डिंग मैं एक टॉपिक बनाऊँगा। तो फटाफट से आप नोट कर लीजिए मैनेजमेंट वाले बच्चे, और मेरे हिसाब से आपको समझ में आया होगा, हेल्प मिला होगा। लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी रहता है सो एंड सो कर दीजिए, जो भी करना है। ये हमारा एक स्टडी प्लान था।